नमस्कार दोस्तों, मैं बुद्धभूषण गायकवाड़ आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल। मित्रों, आज मैं आपको एक ऐसे बिज़नेसमैन के बारे में बताने वाला हूँ जिन्हें सारी दुनिया जानती है। दुनिया की जाने मानी कंप्यूटर एजेंसी डेल टेक्नोलॉजीज के फाउंडर माइकल डेल के बारे में बताने वाला हूँ, जिन्होंने बचपन से ही अपने दिमाग को कुछ ऐसा चलाया कि सिर्फ 10 साल की उम्र में उन्होंने इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया और 12 साल की उम्र में उन्होंने 2000 डॉलर तक जमा कर लिए और हद तो तब हो गई जब 14 साल की उम्र में उनकी इनकम अपने स्कूल टीचर के बराबर थी। मैं आपको उस उनके motivational लाइफ के बारे में बताने वाला हूँ। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। और आप मुझे सोशल मीडिया यानी कि फेसबुक और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन। अमेरिका के ह्यूस्टन में माइकल नाम के एक लड़के का जन्म हुआ। स्कूल की पढ़ाई के बाद बायोलॉजी पढ़ने के लिए उन्हें टेक्सास विश्वविद्यालय में दाखिल किया गया। माता पिता चाहते थे कि उनका होनहार बेटा डॉक्टर बने, लेकिन माइकल के मन में कुछ और ही था। माता पिता ने उन्हें पंद्रह साल की उम्र में कंप्यूटर भी ला कर दिया। उनकी कंप्यूटर में खासी रुचि थी और फिर एक ही साल बाद माइकल का बायोलॉजी से मन उचट गया। माइकल को कंप्यूटर ज़्यादा रोमांचक लगने लगा। माइकल का दिमाग इसमें दौड़ने लगा कि आखिर कंप्यूटर काम कैसे करता है। माइकल ने अपने कंप्यूटर के सारे पुर्जे खोलकर देखे कि आखिर यह बना कैसा है। माता पिता को माइकल का ऐसा करना अजीब भी लगा। एक कंपनी के कंप्यूटर को खोल देने के बाद माइकल दूसरी कंपनी का कंप्यूटर खरीद कर लाया और उसे भी खोल कर देखा और समझा। माइकल की समझ में आ गया कि कंप्यूटर कैसे काम करता है। और फिर माइकल ने स्टूडेंट रहते हुए डाक टिकट और अखबार बेचकर जो थोड़े बहुत पैसे कमाए थे, उनसे 1984 में यूनिवर्सिटी के अपने कमरे में खुद कंप्यूटर बनाना शुरू किया। उन्होंने कंप्यूटर बना भी लिया। माइकल का सोचना था कि ग्राहकों की ज़रूरत के हिसाब से कंप्यूटर बनाना चाहिए। माइकल ने कंपनी शुरू कर दी और नाम रखा पीसीज लिमिटेड। माइकल के कंप्यूटर अच्छे और सस्ते थे, इसीलिए लोगों को वो पसंद आते थे। 1983 में माइकल ने कंपनी का नाम बदला और नया दिया डेल कंप्यूटर कॉरपोरेशन। धीरे धीरे कारोबार बढ़ता गया। जब माइकल की उम्र 27 साल थी तभी उसकी कंपनी की दुनिया भर धूम मच गई। कंपनी ने पहले ही साल में 6 मिलियन डॉलर की बिक्री की, जो अगले साल बढ़कर 34 मिलियन डॉलर हो गई। 1987 तक डेल अमेरिका की सबसे अग्रणी मेल ऑर्डर कंपनी बन गई। इसी साल कंपनी ने विदेशी बाजारों में प्रवेश किया। उल्लेखनीय बात यह थी कि डेल कंप्यूटर कॉरपोरेशन की स्थापना करते वक्त माइकल डेल के पास सिर्फ एक हज़ार डॉलर की पूंजी थी। डेल को ऑर्डर पर कंप्यूटर बनाने से एक लाभ यह भी हुआ कि इससे ग्राहकों की कंप्यूटर सस्ते में मिले। डेल की लागत कम हुई और उनका लाभ बढ़ता चला गया। कम लागत और ज़्यादा लाभ, यही सफल व्यवसाय की नींव है। शुरुआती आठ वर्षों में डेल कंप्यूटर ने 80 प्रतिशत की वार्षिक दर से प्रगति की। साल 2000 तक इसकी वार्षिक आमदनी 27 अरब डॉलर हो गई। जब इंटरनेट का दौर शुरू हुआ तो डेल ने उसका तत्काल लाभ उठाते हुए ऑनलाइन सेलिंग शुरू कर दी। इस वजह से 2000 साल तक आते आते हर दिन पाँच करोड़ डॉलर की बिक्री होने लगी। आज कंपनी की आधी से ज़्यादा बिक्री इंटरनेट माध्यम से होती है। उन्नीस सौ बयानवे में माइकल डेल सबसे कम उम्र यानी कि सत्ताईस वर्ष में ऐसी कंपनी के संस्थापक सीईओ घोषित कर दिए गए, जो दुनिया की पाँच से बड़ी कंपनियों में एक थी। उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने सर्वर लॉन्च किया और उसी साल माइकल डेल ने रियल इस्टेट में प्रवेश किया और होम इंटरनेट सिस्टम और पर्सनल डिवाइसेज भी बनाने लगे। माइकल डेल ने न्यूयॉर्क, सांता मोनिका व लंदन में कार्यालय खोलकर उन्हें एक्सपर्ट के हाथ सौंप दिए। उन्हें दुनिया में एक बड़े बिजनेसमैन के साथ गरीबों की और गरजों की मदद करने वाले व्यक्ति कहकर भी जाने जाते हैं। उनके द्वारा स्थापित माइकल सुजैन फाउंडेशन सारी दुनिया, खासकर अमेरिका व भारत के बच्चों की शिक्षा व स्वास्थ्य पर अरबों डॉलर खर्च कर रही है। इस तरह दोस्तों, माइकल डेल दुनिया के जाने माने बड़े बिजनेसमैन बन चुके हैं। आज उनके कंपनी का नाम टॉप कंप्यूटर कंपनियों में आता है।
मित्रों, अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करें और आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।